इतिहाद न्यूज़ को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा इतिहाद में आप सभी का खेर मगदम है बेलगाम शहर में आजकल जूट फरेब का कारोबार फलता फलता नजर आ रहा है कौन किस पर भरोसा करे समझ में नहीं आ रहा है यहां के लोग भी काफी जजबाती है इन्हें असानी से बातों के जरीए फसाय जा सकता है कई सारे लोग चंदे के बहाने जूट बोल कर कारबार चलाते हैं कभी फर्जी कमपनिया भी बनाई जाती है तो कभी कभी कोई स्कीम दिखा कर लोगों को दोखा दिया जाता हाल ही में एक नया मामिला सामने आया है जिसे खुद पुलिस महकमा भी हैरान रहे गा है वैसे आजकल इडी का नाम अक्सर सुनने में आता है अब तो सरकारी महकमा का नाम ही लेकर धोका धड़ी के कामों को अंजाम देने की वारदात सामने आई है ना सिर्थ नामों को इस्तमाल किय सरकारी काखजाद और सरकारी मोहर तक फर्जी बनाकर लूटने का काम मधूकर सापड़ जो शात्री नगर बेलगाम कर रहने वाला है इसने इस काम को अंजाम दिया पी एन बी नेट लाइफ इंचुरेंस कंपनी की फर्जी पॉलिसिया बनाकर तक्रिबन 26 लाग से भी जाय भी कई जारी है इन फर्जी नोटिसों को बैंक के जिम्यदारान ने सत समझकर देहली इडी दफ्तर को जवाब देते वे लिखा के आपने जिस तरह बैंक खातों को सीज करने के लिए कहा था उसी तरह हमने तमाम खातों को सीज किया जब बैंकों के जानिब से जवाब को द गरानी तहकीक चलने की बात मदुकर सापड़े को मालूम हुई तो वह लापता हो गया अपने नजदी की लोगों से भी इसने रुपए हासिल किये थे पर जिस शातीर तरीका इसने इस्तमाल किया इसा देखकर कुछ देर पूलीस भी दंग रहे गई इसके पास फरजी सरकारी मोहर फद्जिकागजाद को बरामत किया गया है तप्शीश जारी है कोरोना को लेकर रियासिती हुकूमत हमेशा कन्फ्यूज नजर आती नितिकल के अकबार में और साफियों से मखातिव होते हैं वजिर सहत के सुधाकर ने कहा था कि करनाटक कोरोना मुक्त होने की तरफ बढ़ार कहा कि अब तक 10 लाग से भी जायद लोगों को वैक्सीन दी गई है महसे एक दिन में रियासत में तकरीवन 75,000 लोगों को वैक्सीन दी है और कोरोना मरीजों की ताहदा भी घट रहे हैं लिहाज जल्द हम कोरोना मुक्त होने वाले हैं पर वहीं आज हुकूमत की जानिब से बड़े मंदिरों को बंद रखने का हुक्म जारी किया जा रहा है अवाम यह सोचने पर मजबूर है कि करन नाटक में मरीज बढ़ रहे हैं घट रहे हैं सवंदत्ति का मंदीर बढ़ते मरीजों के मद्दे नजर बंद करने का फैसला बिलगाम जिला इंतजामिया लिया हुआ है अब सवंदत्ति मंदीर को एप्रिल तक बंद रखने का फैसला लिया जा रहा है जबकि महाशुरात् का मेहना भी एप्रील में है इसके पिछले लॉगडाउन में भी हमने देखा कि पूरा साल तक्रीबन लोग किसी यीदत्यों हां से महरूम रहे मैस कोरोना का बाना बनाकर कभी मरीज घटते हैं तो कभी इजाफा होता है कि बाने मंदिरों इबादत गाहों को बंद करने का फै क्या तरह कि पावंदिया इद ना करें मुटालबा आव से किया जा रहा हैं वैसे तमाब स्यासियास हजारो लाख हों की भीड को खुद-प्रदान मंतरी जमा कर रहा हैं पिछ़ले कहीं माइनों से हजालों की तैदात में किसान अंदोलन भी चर रहा है पर वह किसी तरह का कोरोना नहीं फैल रहा है तो हुकुमत तमाम मज़ाहिब लोगों को खुशी से यत्योहार को मनाने को दे ऐसा भी मुतालबा अक्सर लोगों की जानिब से किया जा रहा है वैसे भी वजिर सहत के सुदाकर ने करनाटक कोरोना मुक्तों ने की तरफ बढ़ रहा है सब पहले ही का है पर महराष्ट से अवाम की भीड संदत्ती को आ सकती है इसलिए बंद किया जा रहा है ऐसा भी का जा रहे हैं वैसे तक कोई मोकमा अब सरकारीर रहने के इमकानात बहुत कम है हुकूमत सभी मोकमाओं को बेच रही है मह कर एक बार फिर बैंकों के नीजिकरन को लेकर 15 और 16 तारीक को बैंकों की जानिम से बंद का एलान किया लियाजा शनीचर से मंगल तक मुकमल चार दिन बैंकों के कारोबार बंद रहेंगे मुस्तकिल चार दिन बैंक बंद होने की वज़े से आने वाले दो दिनों में ही बै आप तप्षीश के लिए हास या साइटी को यानि की स्पेचल इन्वेस्टिकेशन टीम को मुंतखब किया है जिसके जुनमेदार आई जी पी सुमेंदों मुखर्जे होंगे वही दूसरे और दिनेश करना नहीं करने की मांग की है पर जेडियस लेडर आशुक पुझारी ने सकत अलफाज इस्तमाल करते हुए कहा के इस मामले की पूरी मांदारी से तैकीक होनी चाहिए सीड़ी में रमेजर क्यों खुद नजर तो आ रहे हैं पर रमेजर क्यों इससे इंकार भी कर रहे हैं जब तक तफ्षीश मुकंबल होकर क्लीन चीटता ही मिलती इन्हें किसी हाल में वजारत ना दी जाया ऐसा कहा गोकाक में जब र इस मामिले में यडूरप्पा हुकूमत और पुलिस महकमात की भी तैकीक जरूरी है खबरों का सिल्दला यूँ ही चलता रहेगा देखते रहे हैं त्यानी उस शुक्रिया अना भी